Rearrangement one five diene system, ठीक है। इससे पहले हमने वन फोर डाइन सिस्टम का देखा था, इस प्रकार इस बार rearrangement ऑफ वन फाइव का देखेंगे। तो this particular reaction is called a three three sigma topic rearrangement because the pi bond has a three three relationship to the old sigma bond. यानी कि जो ये जो वन फाइव डाइन rearrangement है इसको थ्री थ्री सिग्मा टॉपिक rearrangement भी कहा जाता है, क्योंकि जो पाई बॉन्ड है वो क्या होता है, तीसरा, यानी कि जो तीसरा तीसरा कार्बन है उनके बीच में क्या हो जाता है, पाई बॉन्ड बनता है। इस थ्री थ्री रिलेशनशिप होता है, यानी कि बॉन्ड बनता है, सिग्मा बॉन्ड बनता है थ्री एंड थ्री कार्बन के बीच में to the old sigma bond, ठीक है। जैसे पुराने वो जो, जो बॉन्ड है उसके बीच में क्या होता है, बॉन्ड बनता है सिग्मा बॉन्ड, उसके कारण इसको थ्री थ्री क्या कहा जाता है, सिग्मा टॉपिक rearrangement भी कहा जाता है, ठीक है। किस प्रकार से यहाँ पर देखिए, ये क्या है, सिक्स रिंग है, यहाँ पर one two three carbon, one two three carbon. ये तो बेंजीन रिंग का सिक्स कार्बन है, लेकिन इसको हम इस प्रकार से इसका नंबरिंग करते हैं वन टू थ्री और ये वन टू थ्री। तो ये जो थ्री कार्बन है और ये जो थ्री कार्बन है इनके बीच में जब ये बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा तो इसको क्या कहेंगे, थ्री थ्री सिग्मा टॉपिक rearrangement कहेंगे। The thermal rearrangement of one five diene by three three sigma tropy is called Cope rearrangement. इस rearrangement को जो थ्री थ्री सिग्मा टॉपिक rearrangement है इसको कोप rearrangement भी कहा जाता है। This re this reaction proceed in the thermodynamically favoured direction. In this case the equilibrium is controlled by the conjugation present in the product, ठीक है। यानी कि ये जो कोप rearrangement है, reaction proceed in the thermodynamically process होता है, ठीक है। ये फोटोकेमिकली प्रोसेस नहीं होता है। ये इस बात का ध्यान रखिए कि जो इस जो जो three three sigma topic rearrangement है इसमें दो प्रकार के रिएक्शन होते हैं, एक तो होता है फोटोकेमिकल रिएक्शन और एक होता है थर्मोडायनामिकली, ठीक है, यानी कि जिसमें थर्मली हीट का यूज होता है, और एक होता है फोटोकेमिकली और एक थर्मोडायनेमिकली। तो ये जो कोप rearrangement है ये थर्मोडायनामिकली rearrangement है, जो जिसे three three sigma topic rearrangement भी कहा जाता है। In this case the equilibrium is control by the conjugation. और इसके बाद ये क्या होता है, जो इक्विलिब्रियम जो इस किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है, कंजुगेशन के द्वारा, ठीक है। यहाँ पर इस प्रकार से बेंजीन रिंग में जो कंजुगेशन होता है, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर इस प्रकार से, यहाँ बॉन्ड होगा तो यहाँ चले जाएगा, उसके बाद ये बॉन्ड यहाँ चले जाएगा, यानी इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर पूरे रिंग में घूमता है, इसी को क्या कहते हैं, कंजुगेशन कहते हैं। तो इस प्रकार से कंजुगेशन होता है प्रेजेंट इन द प्रोडक्ट, यानी कि प्रोडक्ट के उसकी उपस्थिति में थ्री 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 सिग्माटोपिक rearrangement होता है, ठीक है। ये इस प्रकार से ये सबस्ट्रेट है, इसका जब रिएक्शन होगा थ्री थ्री सिग्माटोपिक तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या होगा, ये बॉन्ड यहाँ चले जाएगा इलेक्ट्रॉन, यहाँ से फिर यहाँ चले जाएगा और यहाँ से यहाँ से ये सिग्मा बॉन्ड है, यहाँ से यहाँ चले जाएगा तो ये डबल बॉन्ड बन जाएगा और यहाँ जो डबल बॉन्ड है यहाँ पर आएगा तो यहाँ से थ्री थ्री सिग्मा टॉपिक क्या क्या होगा, इसमें कार्बन के बीच में फॉर्मेशन होगा तो यहाँ एक सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा और ये जो डबल बॉन्ड है ये यहाँ से यहाँ इलेक्ट्रॉन जाएगा तो यहाँ पर ये डबल बॉन्ड आ जाएगा। इस प्रकार से ये इस प्रकार का प्रोडक्ट हमें प्राप्त होगा, ठीक है। वन टू थ्री इस प्रकार से हमें ये प्रोडक्ट प्राप्त होगा। उसके पश्चात है conjugated substituted substituent at C two C three C four C five accelerate the rearrangement, यानी कि जो कंजुगेटेड जो सब्स्टिट्यूएंट होते हैं, यानी कि किसी कार्बन पर जैसे कि सी टू सी थ्री या सी फोर या सी फाइव पर कोई सब्स्टिट्यूएंट जुड़े हों, यानी कि कोई अदर प्रोडक्ट जुड़े हों सब्स्टिट्यूएंट, जो क्या करते हैं rearrangement को क्या करते हैं, वो जो अगर कोई सबस्ट्रेट या सब्स्टिट्यूएंट जुड़े रहेंगे तो जो rearrangement रिएक्शन है उसको क्या करता है, असलरेट करता है, यानी कि उसे बढ़ाने का कार्य करता है। जैसे यहाँ पर कोई सब्स्टिट्यूएंट जुड़े हैं किस कौन से कार्बन पर, फर्स्ट कार्बन पर, सॉरी दूसरा एंड तीसरा पर, जब दूसरा एंड तीसरा पर कोई जुड़ेंगे, जैसे कि यहाँ पे मेथिल ग्रुप जुड़ा है तो इस rearrangement में क्या करता है, वो बढ़ाने का कार्य करता है। Donor substituent X Y at C two and C three have an accelerating effect, यानी कि एक्स वाई जहाँ पर डोनर सब्स्टिट्यूट है, जहाँ कहाँ पर है C two and C three पर अगर होंगे तो ये क्या करते हैं, एक्सेलरेटिंग इफेक्ट, यानी कि बढ़ाने का कार्य करते हैं। The effect of substituent can be rationalized in terms of the stabilization of the transition state, जिससे क्या होता है सब्स्टिट्यूएंट के भी rationalized in terms of the stabilization of the transition state. ये क्या करता है, जो सब्स्टिट्यूएंट है ये ट्रांजिशन स्टेट में स्टेबलाइजेशन का कार्य करता है, ठीक है। इसमें रिएक्शन के बीच में जब सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होंगे तो ये रिएक्शन को बढ़ाने का काम करते हैं एंड ट्रांजिशन स्टेट को क्या करते हैं, एक स्टेबल फॉर्मेशन होता है इसके कारण, ठीक है, सब्स्टिट्यूएंट के प्रेजेंट में। ये है इसका रिएक्शन इस प्रकार से होगा। जब टू और थ्री के बीच में कोई सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होंगे तो क्या होगा, ये ये क्या है, इंटरमीडिएट है, यानी कि जब इंटरमीडिएट यानी कि जो ट्रांजिशन स्टेट है, इंटरमीडिएट यानी कि ट्रांजिशन स्टेट में क्या होगा, ये स्टेबल होगा। किसके कारण, जब एक्स और वाई की यहाँ पर जो दूसरा और तीसरा जो कार्बन है इसके बीच में कोई सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होगा तो सर इसमें किस प्रकार से रिएक्शन होता है इसको देखते हैं। जब सेकंड और थर्ड में अगर कार्बन पर कोई सब्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होगा तो डायरेडिकल बनेगा, ठीक है, वन फोर डायरेडिकल इस प्रकार से। और जब वन फोर डायरेडिकल है वो इस प्रकार से यहाँ पर फॉर्म होगा और ये इस प्रकार से यहाँ पर प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। The general framework for understanding the effect of substituent is that the reaction is concentrated with late transition state having having well developed C1 and C6 bond. The transition state involves six partially delocalized electron being transferred from one on one five diene system to another. यानी कि जो इसका जो जनरल फ्रेमवर्क है इसको समझने के लिए जो सब्स्टिट्यूएंट है, जो रिएक्शन है, इसमें क्या होता है, जो transition state having well developed C one से सी, यानी कि जो ट्रांजिशन स्टेट है वो सी कार्बन वन से लेकर कार्बन सिक्स बॉन्ड के बीच में क्या होता है, डेवलप्ड होता है, ठीक है। The transition state involve six partially delocalized electron being transfer from one five diene system to another, यानी कि जो ट्रांजिशन स्टेट में six partially delocalized electron involve होते हैं, ठीक है, फर्स्ट कार्बन से लेके फिफ्थ कार्बन के बीच, किसमें one five di one five diene system या फिर अनदर कोई सिस्टम होंगे इससे ऊपर कार्बन वाले पाँच या फिर छः सात आठ वो उसके बीच में, ठीक है, इस प्रकार से होते हैं, पार्शियली डीलोकलाइज्ड होते हैं, क्यों electron. The transition state could range from a one four di radical to independent allyl radical. In this rearrangement the migrating group is allyl radical, यानी कि जिस प्रकार से बेंजीन रिंग में क्या होता है, माइग्रेटिंग होता है, ठीक है, उस प्रकार से इलेक्ट्रॉन का माइग्रेटिंग होता है, इस प्रकार से इसमें जो ट्रांजिशन स्टेट है, ठीक है, इस इस रिएक्शन में जो ट्रांजिशन स्टेट है इसमें इसके रिएक्शन में क्या होता है, सर्वप्रथम वन फोर डाई रेडिकल फॉर्म होता है, ठीक है, रिएक्शन के बाद। तो जब वन फोर डाई रेडिकल होता है तो इसमें जो इंडिपेंडेंट एरिल रेडिकल है वो क्या होता है, माइग्रेटिंग माइग्रेट करता है rearrangement में, ठीक है, एलिल एलिल रेडिकल क्या करता है, माइग्रेटिंग करता है। इस प्रकार से यहाँ पर देखो ये जो एलिल रेडिकल है ये क्या होता है, माइग्रेट करता है, पूरा माइग्रेटिंग इस रिएक्शन में है। यहाँ पर वन फोर डाई रेडिकल का इस प्रकार से माइग्रेटिंग करेगा, उसके बाद फिर यहाँ ऐसा होगा, फिर ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। और ये शॉर्ट फॉर्म है, इसमें क्या होगा, वन वन से ये क्या यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, उसके पश्चात फिर इस प्रकार से आएगा और ये यहाँ पर फिर बॉन्ड जुड़ जाएगा, ठीक है, वन वन कार्बन से थ्री थ्री कार्बन के बीच में यहाँ से टूटता है बॉन्ड और यहाँ से फिर ये रेडिकल इस प्रकार से फॉर्म होगा और ये बॉन्ड फॉर्मेशन करेगा। इसके पश्चात symmetry of the orbital shows that this reaction is a relatively facile thermal facile thermal process and it's not commonly observe on photochemical activation. यानी कि जो इस प्रकार का जो सिमेट्री जो देता है ये सिमेट्री, ठीक है, इस प्रकार का जो सिमेट्री है, ठीक है, और ये इस प्रकार का जो रिएक्शन है वो इस रिएक्शन जो होता है वो रिलेटिव फेशियल यानी कि थर्मल प्रोसेस में ही इस प्रकार से दिखाता है, ठीक है। Commonly observe in क्या होता है इसमें, थर्मल प्रोसेस में इस प्रकार का ऑब्जर्वेशन होता है एंड फोटोकेमिकल एक्टिवेशन में इसमें नहीं होता है। It is not commonly observe photochemical activation में ये नहीं दिखाता है, ठीक है, ये सिर्फ थर्मली प्रोसेस में दिखाता है इस प्रकार का। If bond C one to C one यानी कि कार्बन वन से carbon one is broken face of the overlapping lobe must be the same as the HOMO of the allyl radical is psi square. This information allows to feel the symmetries of the two allyl radical making of transition state. यानी कि जो कार्बन कार्बन बीच के बीच जो ब्रोक, ब्रोकन होता है, ठीक है, इस प्रकार का जो यहाँ से कार्बन कार्बन वन के बीच में जो ब्रोकन होगा, तो इस प्रकार से क्या होता है, इस ब्रोकन फेज में overlapping lobe must be the same. जो ओवरलैपिंग वाले जो लेब लोब होते हैं वो क्या होते हैं, सेम होते हैं, होमो होते हैं, ठीक है, HOMO of the allyl radical. इस प्रकार के दोनों क्या होंगे, सेम होंगे, होमो रेडिकल, ठीक है। यहाँ से वन टू थ्री और ये वन टू थ्री, यानी कि ऊपर जो नीचे का जो रेडिकल है वो क्या होंगे, सेम होंगे, ठीक है। This information allows feel the symmetries of the two allyl radical making up to transition state, ठीक है। तो इस प्रकार का जो इन्फॉर्मेशन अलाउ क्या करता है, सिमेट्री को अलाउ करता है। कौन सा वाला सिमेट्री, ये सेकंड वाला सिमेट्री है, ठीक है। जो ट्रांडि दो एलिल रेडिकल हैं, मेकिंग दो एलिल रेडिकल हैं, ठीक है, जो ट्रांजिशन स्टेट में बनता है, इसको क्या करते हैं, अलाउ करता है, ठीक है। इस प्रकार के जब फोटो रिएक्शन होगा तो थर्मली, यहाँ पर ये थर्मली रिएक्शन होगा तो ये दो रेडिकल, रेडिकल वाले इसको क्या करेगा, सिमेट्री को अलाउ करेगा ट्रांजिशन स्टेट में। इसके पश्चात फिर ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। तो इसमें यही बताया गया है। Rearrangement at the two C three position is allowed because the interaction of the two lobes on the two carbon three carbon is bonding. यानी कि जब री अटैचमेंट होता है कार्बन थ्री पर, थ्री पोजीशन पर, तो allow because the interaction of the lobe, ठीक है, अलाउ लोब्स के इंटरेक्शन के कारण क्या होता है, ये अलाउ होता है on the two carbon three bonding. इस प्रकार से जब री री अटैचमेंट होगा कार्बन थ्री के बीच में यहाँ पर, ठीक है, ये इन दोनों के बीच में जब री अटैचमेंट होगा रिएक्शन में, इसमें जब री अटैचमेंट होगा तो क्या होगा, अलाउ होगा, ठीक है। यहाँ पर interaction reattachment to C three position allowed because किसके कारण होगा, इंटरेक्शन ऑफ टू लोब्स, ठीक है। यहाँ पर जो लोब्स होते हैं, पाई बॉन्ड के जो लोब हैं, इनके दोनों के बीच में क्या होगा, यहाँ पर कार्बन थ्री और कार्बन थ्री के बीच में दो लोब्स होंगे, उनके बीच में जब अट्रैक्शन होगा, इंटरेक्शन होगा, तो वो क्या होगा, यहाँ पर बॉन्ड फॉर्मेशन करेगा इन दोनों के बीच में, यहाँ इंटरेक्शन होगा इनके लोब्स के बीच में, तो ये इस प्रकार से बॉन्ड बनाएगा। तो इसमें इसी प्रकार बताया गया है, two interaction of to the lobe on the two carbon is bonding, ठीक है, जिससे दोनों कार्बन क्या हो जाएँगे, यहाँ पर बॉन्ड हो जाएँगे। ये क्या है, ये कार्बन थ्री एंड कार्बन थ्री का दोनों कार्बन का क्या है, लोब्स है, इनके बीच में क्या होता है, इंटरेक्शन होता है, जिससे क्या होता है, ये बॉन्ड फॉर्मेशन करता है, जिसके सिमेट्री अलाउड करते हैं। इसके पश्चात है if interaction is carry out in presence of UV light, ये तो होगा ही थर्मल प्रोसेस, ठीक है, ये थर्मल प्रोसेस के कारण ये प्रोसीजर होता है। और इसमें इसके पश्चात हम लोग फोटोकेमिकल प्रोसेस देखेंगे। If interaction is carry out in presence of UV light then one electron is promoted from HOMO to LUMO and LUMO to will be become photochemically HOMO. यानी कि जब इंटरेक्शन होता है in carry out in presence of UV light, जब यूवी लाइट के बीच में इस प्रकार का जो इंटरेक्शन होगा, electron in promoted to HOMO to LUMO, यानी कि इलेक्ट्रॉन क्या होता है, होमो से ल्यूमो चले जाता है एंड ल्यूमो से फिर फोटोकेमिकली क्या क्या होता है, होमो में वापस आता है। इसको देखते हैं इस प्रकार से डायग्राम में, ये डायग्राम है, जब इसका फोटोकेमिकली रिएक्शन होगा, एच म्यू ये क्या है, फोटोकेमिकल रिएक्शन होगा, तो ये क्या होगा, यहाँ कहा गया है होमो से क्या कहा गया है, HOMO to LUMO and LUMO to becomes photochemically HOMO, ठीक है। तो ये क्या होगा, सिमेट्री इसका फॉरबिडन होगा, ठीक है, होमो से ल्यूमो यानी फोटोकेमिकली होमो होगा, तो ये क्या होगा, सिमेट्री नॉट अलाउड होगा, इनके बीच में क्या होगा, ये बॉन्ड फॉर्मेशन यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है। जो थर्मल प्रोसेस है उसमें क्या होगा, इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा, जिससे ये क्या हो जाएंगी, बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा और सिमेट्री अलाउ हो जाएगा, और इसमें क्या होगा, सिमेट्री अलाउड नहीं होगा, ठीक है।